सब्सक्राइब करें मेरे channel super technology, latest videos के लिए बेल आइकॉन दबाएं।
Welcome to my channel super technology. मेरा नाम Mandeep Dullat. दोस्तों, अगर आप अपने old phone से न्यू phone में व्हाट्सएप का डाटा ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो अभी आपको उसके लिए गूगल ड्राइव के backup की ज़रूरत नहीं है। अभी आप एक QR code को स्कैन करके एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में व्हाट्सएप के डाटा को इजीली एंड क्विकली ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो दोस्तों, इस प्रोसेस को आपने कैसे करना है ये सभी देखने के लिए बने रहे वीडियो के एंड तक।
दोस्तों, लेफ्ट फ़ोन मेरा old phone है एंड राइट फ़ोन मेरा न्यू phone है। अभी हम लेफ्ट फ़ोन के व्हाट्सएप का डाटा राइट फ़ोन में ट्रांसफ़र करेंगे। तो पहले मैं यहाँ पे old phone का व्हाट्सएप ओपन कर रहा हूँ। उसके बाद आपने यहाँ राइट टॉप पे क्लिक करना है। राइट टॉप पे क्लिक करने के बाद आपने यहाँ सेटिंग्स पे क्लिक करना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आपने यहाँ चैट्स पे क्लिक करना है। चैट्स पे क्लिक करने के बाद तो अभी आपने यहाँ ट्रांसफर चैट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे शो हो रहा है transfer chat history to Android phone. दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपको गूगल ड्राइव के backup की जरूरत नहीं है। आप without Google drive backup direct WhatsApp to WhatsApp chat transfer कर सकते हो। उसके बाद आपने स्टार्ट पे क्लिक करना है। दोस्तों, यहाँ पे इंडिकेशन आ रही है कि आपने वाईफाई को अनेबल कर लेना है। तो अभी यहाँ पे मैं वाईफाई को अनेबल कर रहा हूँ। यहाँ पे QR code को स्कैन करने की ऑप्शन आएगी। यहाँ पे लिखा है download WhatsApp on your new phone registered with the same phone number using this phone to scan the QR code shown on your new phone. तो दोस्तों, अभी आपने न्यू phone में व्हाट्सएप को ओपन कर लेना है। तो अभी यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस फोन में आपने इस स्क्रीन को क्लोज नहीं करना है, इसको ऐसे ही ओपन रखना है। अगर आप इसे क्लोज कर दोगे तो आप चैट को ट्रांसफर नहीं कर सकते। तो अभी यहाँ पे मैं व्हाट्सएप को ओपन कर रहा हूँ। व्हाट्सएप को ओपन करने के बाद आपने सेम नंबर के साथ व्हाट्सएप को कॉन्फ़िगर कर लेना है, सेम नंबर के साथ साइन इन कर लेना है। जो आपका इस फोन में नंबर चल रहा है सेम to सेम नंबर के साथ आपने दूसरे व्हाट्सएप में लॉगिन कर लेना है। जैसे अभी यहाँ पे मैं लॉगिन कर रहा हूँ। दोस्तों, अभी यहाँ पे दूसरे फ़ोन में ऑप्शन आ गया transfer chat history from old phone. अगर आपने इस फ़ोन में ये स्क्रीन ओपन है तो ये ऑप्शन शो होगी न्यू phone में। उसके बाद आपने कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपने अलाउ कर देना है। तो दोस्तों, यहाँ पे कोड स्कैन करने की ऑप्शन शो होगी, तो आपने अपने old phone से कोड को स्कैन कर लेना। जैसे यहाँ पे मैं कोड को स्कैन कर रहा हूँ, तो दोस्तों यहाँ पे मैंने कोड को स्कैन कर लिया है एंड फ़ोन की यहाँ पे सर्चिंग स्टार्ट हो गई है। यहाँ पे मैं आपको फिर से बताना चाहता हूँ कि आपके दोनों फ़ोन्स सेम वाईफाई के साथ कनेक्ट होने चाहिए। दूसरी तरफ यहाँ पे इनविटेशन एक्सेप्ट करने की ऑप्शन होगी, तो आपने यहाँ पे इनविटेशन एक्सेप्ट कर लेना है।
और यहाँ पे old phone में डाटा की प्रिपरेशन स्टार्ट हो गई है। दोस्तों, जैसे ही डाटा की प्रिपरेशन 50% कंप्लीट होगी तो दूसरे फ़ोन में डाटा रिसीव होना स्टार्ट हो जाएगा। जब तक 50% प्रोसेसिंग कंप्लीट नहीं होती, प्रिपेयरिंग कंप्लीट नहीं होती, तब तक डाटा ट्रांसफ़र की प्रोसेस स्टार्ट नहीं होगी। दोस्तों, यहाँ पे 50% ट्रांसफ़र बाद दूसरी तरफ रिसीविंग की प्रोसेस भी स्टार्ट हो गई है। दोस्तों, old phone में कंप्लीट हो गई है प्रोसेस और अभी जो न्यू फ़ोन है उस पर प्रोसेसिंग चल रही है। दोस्तों, दोनों ही मोबाइल्स में प्रोसेस कंप्लीट हो गई है। अभी यहाँ पे मैं पहले old phone में डन करता हूँ एंड हम बैक पे क्लिक करते हैं। यहाँ से मेरा जो व्हाट्सएप है वो लॉग आउट हो गया है। अभी मैं दूसरे फ़ोन में नेक्स्ट करता हूँ एंड कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद ऑटोमेटिकली यहाँ पे जो मैसेज है सेम to सेम चैट थी जो या फिर मीडिया था, सेम to सेम दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र हो जाएगा। दोस्तों, यहाँ पे मेरी सभी videos, pics and chat transfer हो गई है, लेकिन यहाँ पे कॉल्स ट्रांसफ़र नहीं हुई। तो दोस्तों, इस टाइप से आप without Google drive backup WhatsApp के डाटा को ट्रांसफ़र कर सकते हो।
दोस्तों, अगर आपकी व्हाट्सएप या किसी अदर एप्लीकेशन की कोई क्वेरी है या कोई सजेशन है तो मेरे वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आपके हर कमेंट का रिप्लाई करूंगा। Thank you for watching, please subscribe my channel for latest updates.